इंसान इस दुनिया में दिन रात मारो मार करता है, धन दौलत जमीन जायदाद के लिए, अपनी इज्जत शोहरत के लिए, बाल बच्चे परिवार के लिए। जितना भी साजो सामान है यह साथ जाने वाला नहीं है, यहीं पे रह जाएगा, साथ कुछ जाने वाला नहीं। पर फिर भी आदमी कितना इतराता है, कभी गम कभी tension, परेशानियां मुश्किलें जिंदगी में लाता रहता है, तड़फता रहता है, व्याकुल रहता है, परेशान रहता है, अपने ही बनाए जाल में उलझा रहता है। जब छोटा बच्चा था क्या परेशानी थी, कुछ भी तो नहीं। जरूरत पड़े रो देता था, खाना मिल जाता था, चारपाई पे ही बाथरूम कर दिया, टॉयलेट वगैरह, कोई ये परवाह नहीं, कपड़े खराब हो रहे हैं, किसी चीज़ की tension नहीं। जैसे जैसे आदमी बड़ा होता गया, टेंशनों ने विकराल रूप धारण कर लिया, चिंताएं ही चिंताएं, पहले कपड़ों की, फिर खेल खिलौनों की, क्योंकि मेरे साथी के पास अच्छे ना हो, मेरे पास बढ़िया है। साथी ने दिखा दिया कि मेरा साइकिल बढ़िया तो बस बुरा हाल। छोटे से साइकिल, उसके पीछे भी चिंता, उसके पीछे परेशानी। धीरे धीरे स्कूल में जाने लगा, उस जाने की परेशानी, फिर पढ़ाई की परेशानी। उनसे निकला, थोड़ा बड़ा हुआ, जवानी आई, काम वासना ने घेरा डाल लिया, क्रोध ने ऊपर छा गया, फिर उसकी परेशानी। कभी डंडे खाता है, कभी बदनामी होती है, कभी कुछ कभी कुछ। शादी हो गई, बड़ा खुश हुआ कि चलो सारे झंझट खत्म हुए। फिर बच्चा नहीं हो पा रहा, इसकी परेशानी, और बच्चा हो गया तो परेशानी कि भाई अब इसको कमा के कहाँ से लाएंगे। एक पे बड़ी खुशियाँ मनाई, दो तीन हो गए तो सारी खुशियाँ चली गई। अब उनके लिए इतना सामान लाना है, इतना कुछ बनाना है, तो उनकी परेशानियाँ। फिर जुगाड़ करो, मतलब कहीं से पैसा लाओ, फिर ठगी, बेईमानी, परेशानी, जेब कतरना, तरह तरह की और बुराइयां अंदर आती चली जाती हैं। तो यूं खुद ही मक्कड़ जाल बुनता है आदमी और खुद ही उसमें उलझता है, परेशान होता है, तड़फता है, व्याकुल होता है, रोता चिल्लाता कुरलाता है।
कि मेरे साथ ये क्यों हुआ, किसने किया? किसी ने नहीं किया, ये तो तेरा खुद का काम है, तूने खुद ही ऐसा किया है भाई, कोई और करने वाला नहीं है। तो यूं इंसान की परेशानियां दिन ब दिन बढ़ती चली जाती हैं और इंसान व्याकुल हुआ रहता है, परेशान हुआ रहता है, तड़पता रहता है कि मेरी ये परेशानियों से निजात कब मिलेगी, कब छुटकारा मिलेगा। तो इन सब से छुटकारा सुमरण के पक्के बनने से ही हो सकता है। घंटा सुबह शाम मालिक का नाम जपा करो, मालिक से मालिक को मांगा करो, तो मालिक का रहमो करम बरसता है और इंसान दया में रहमत के काबिल बनता चला जाता है।